हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। यहाँ पर जो हम आज विचार करने जा रहे हैं, भारत विकसित कैसे होगा? तो भारत विकसित किन कारणों से होगा? तो इन पॉइंटों से आपको समझ में आ जाएगा कि भारत के विकसित होने में कौन-कौन सी जो है मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है और कौन-कौन सी चीज़ें जो है भारत में अभी नहीं है। भारत कौन-कौन सा चीज़ों में जो है आत्मनिर्भर हुआ है और कौन-कौन चीज़ों में जो है आत्मनिर्भर नहीं हुआ है। व्यापारिक आधार पर उद्यानों का विकास। देखिए, व्यापारी आधार पर जो है उद्यानों का विकास करना काफ़ी महत्वपूर्ण है। जितने भी विकसित देशों में देखा जाए तो बड़े-बड़े महानगरीय क्षेत्रों में निवास करने वाली जनसंख्या के लिए फल एवं सब्जियों का उत्पादन हेतु व्यापारिक स्तर पर उद्यान का विकास किया गया है। अब इस प्रकार की कृषि को बाजार के लिए बागवानी या फलों की खेती कहते हैं। अमेरिका एवं यूरोप के बड़े-बड़े नगरों के चारों ओर उद्योग के उद्यान स्थित है। और देखिए कितनी महत्वपूर्ण बात है कि व्यापारी आधार होना बहुत जरूरी है। कहते हैं अगर हम भारत के एनालाइज करें, भारत के बारे में जानें, तो जितने भी उद्योगपति हैं, व्यापारी हैं, वो खाते तो भारत के हैं, लेकिन गुणगान और अपने सपनों का महल विदेशों में बना रहे होते हैं। तो देखिए इससे हमारी अर्थव्यवस्था कितना कमज़ोर पड़ता है। अगर आप भारत में रह के भारत का जो भारत में पैसे कमा रहे हो, भारत के लोगों को लूट रहे हो और ये सारे लूटे हुए पैसे विदेशों में लगा रहे हो, तो हमारी इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था कहाँ से विकसित करेगा? कहते हैं दोस्तों, हमारे देश में ऐसे बहुत से महानुभूति थे जिन्होंने अपने देश को ही कर्म भूमि बनाया और अपने देश में ही मरते दम तक रहे। कहते हैं ऐसे लोगों को तो Tripan study centre भी सलाम करता है। और सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपके समक्ष है महामहिम अब ए पी जे अब्दुल कलाम, जिनको मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। उन जैसे महान कोई नहीं थे, जो कि इतनी बड़ी आविष्कार करके भारत में ही रहना स्वीकार उन्होंने किया। लेकिन आज देखिए हमारे देश के बड़े-बड़े उद्योगपति, बड़े-बड़े लोग रहते तो भारत में हैं और सपनों का महल जो है विदेशों में बना रहे होते हैं। तो इससे भारत किस प्रकार विकसित होगा ये आप समझिए। सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो महात्मा गांधी जी थे, जो विदेश में भी पढ़े, विदेश में वकालत भी किए, लेकिन कहते हैं ना, जिनका दिल भारत का होता है वो कभी विदेशों में उनके दिल टिक नहीं सकता। छोड़ छाड़ के सब अपने देश में आ गए और देश में जो है अपनी वेशभूषा पकड़ ली और देश की सेवा में लग गए। कहते हैं आज बहुत ही कम लोग हैं जो देश के लिए अपनी जान तक देना चाहते हैं। अब देखिए, आज की राजनीतिक गतिविधियाँ भी बड़ी उलट पुलट होती है। कोई अच्छा करना चाहता है तो दूसरे पार्टी ही उसमें टांग अड़ाती है और वो अच्छे कार्य को होने नहीं देती है। तो इस प्रक्रिया में भारत विकसित कैसे हो सकता है? आज देखा जाए तो नेता लोग भी जो है बड़े बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ों को जो है इन उद्योगपतियों के नाम कर दिए हैं, प्राइवेटाइजेशन कर दिए हैं, जिसके कारण विकास होना संभव नहीं है। इस इस तरह विकास नहीं होता, क्योंकि भाई दिल और दिमाग भारतीय होना चाहिए। दिल और दिमाग जो है भारतीय होना चाहिए। कहते हैं शरीर तो भारतीय हैं और दिल दिमाग विदेशी है। तो ऐसे और इस तरह से भारत का विकास होना संभव नहीं है। जब तक हमारे देश के प्रत्येक व्यक्ति में भारतीय होने का गौरव नहीं महसूस होगा, तब तक भारत विकसित नहीं होगा। कहते हैं हम खाते तो भारत में हैं और फ़ायदा हम विदेशों को पहुंचा रहे होते हैं, तो ऐसे में भारत विकास नहीं करेगा।